पजपाने पंचाय चुनाव के लिए कमर कसली है सैकारिता मंतरी डॉक्टर बनवारी लाल ने बताया कि बीज़िपी पंचाय चुनाव विकास के मुद्धे पर लड़ेगी वहीं उन्होंने ये भी बताया कि प्रदेश के चीनी मिलों की माले हालत सुधारने के दिशा में सरक काम कर रही है साथी उन्होंने कहा कि पानीपत और करनाल शुगर मिल में जल्द एथनॉल प्लांट लगाए जाएंगे जबकि शाहबाद शुगर मिल में एथनॉल बनना शुरू भी हो गया है उन्होंने बताया कि रोहतक में रिफाइंड शुगर पलवल और कैथल चीनी मि कारद मंत्री डॉक्तर बन्वारीलाल स 빼ग माली हालत सुधार्ने के लिए इस सरकार क्या कदम उठा रही है इसमेर साथा हैं प्यूंसरे सप्लेद निक्सक्रह प्सक्राइं लेना पड़ता है तो इनको self dependent होना चाहिए और उस दिशा में हमें काफी कदम उठाए हैं जैसे maintenance का ही देखो तो maintenance में जो गड़बड़ें होती थी तो maintenance के लिए हमने कमेटी बनाई है और उस में उन अधिकारियों को लगा है वो अधिकारी यह निश्चित करेंगे कि यह आर्ट बदलने लाइक है कि नहीं है और वो प्रोपर किसी जैनियून कंपनी का है नहीं है तो इस तरह से एक transparency से काम करेंगे और फिजूल खर्ची उसको कम किया जाए इसी तरह हमने जो हमारी जो सुगर मिल्स है उसके अंदर खाली चिनी बनाने से घाटा पूरा नहीं होता खर्चे पूरे नहीं होते तो उसके साथ साथ हमने जैसे रोतक के अंदर रिफाइंट सुगर बनाना शुर किया इसी तरह कैथल में हमने बगास से ब्रेकट बनाने शुरू किये और शाबाद के अंदर एथनोल प्लांट लगाया एथनोल बनना सुरू हो गया है और इसी तरह और जो हमारी शुगर मेंज से चाहिए पानी पत है करनाल है इनके अंदर भी डिप्यार बन सुकी है और जल्दी ही इनके अंदर भी एथनोल प्लांट लगाये जाएगा ताकि जो हमारे किसानों के जो गन्ने की पेमेंट वो समय पर हो सके और जो गन्नामील है इनका भी घाटा पूरा हो सके मंतरी जो किसानों की गन्ने की पेम Students थी वो पूरा भुकतान हो चुका है या अभी कई मिलों ने भुकतान करना है हमारे आभी Хणवी देखा होगा पिशले 2-3 Si men से हमने प्रॉपर टाइम पर किसानों की गन्ने की पेमेंट की है और कहीं भी आपको प्रदेश के अंदर किसानों की तरफ से कोई विरोध या कोई धर्ना परदर्शन आपको देखने को नहीं मिला होगा और इस साल भी हमने समय पर पेमेंट सभी किसानों के कर दी है किसी भी किसान की किन्नी की पेमेंट वकाया नहीं है मंत्र जी पंचाई चुनाव को लेकर भाजपा की किया त्यारिया है भारजनता पार्टी पूरी तरह से चुनाव के लिए तयार है और काफी दिनों से हमारे प्रदेश अदेक्स मान्यों प्रकास धंखड जी भी बार बार जिले लेवल पर और मेटिंगें ले रहे हैं संगठन के साथ बैठ कर चर्चा कर रहे हैं और सभी जिलों में उन्होंने परभारी भी लगाए हैं और सभी परभारी हर जिले में जाकर के लोगों से फीड़बैक भी लिया है पादाधिकारियों से फीड़बैक भी लिया है कि हमें जो चुनाव है पंचायत का उसको सिंबल से लड़ना चाहिए या बिना सिंबल पर लड़ना चाहिए तो रिड ही परभारियों की रिड़ uh अभी चार तारिक को दिल्ली में भी हर्यान भाउन मिटिंग थी माने मुख्यमंत्री जी भी वहां थे माने प्रदेश अद्धिक्स भी थे तो सभी प्रभारियों की रहाई ली है उन्होंने और उसके बाद हमारी जो स्टेट एलक्षन कमेटी है जो चुनाव समीती है वो इस ले आठ साल के अंदर माने मुख्यमंत्री मनोरलाजी के कुसल नेतरतों में जिस तरह से सबका साथ सबका विकास और बिना भेदवाव के बिना व्रस्टाचार के बिना इलाकावाद के जिस तरह से विकास कारी ये पूरे प्रदेश के अंदर हुए हैं तो विकास का ही हमार बुदधाय के सिध्धानत पर जिस तरह से प्रिवार पैचान पत्र वनाय हैं और उनके जरीह जो इस सब से गरीब हैं मारे समाज इंदर उन लोगों का ज्यूल सत्र उठांगाने के लीए अन्तु देक के तह्त और पर पैचान पत्र को आधार से जोड़कर उनको जो स्विधाएं देने का काम अंतुदे मेले लगा कर ब्लोग लेवल पर जिले लेवल पर ये काम हमारी सरकार कर रही है और हमारा जो मेन जो सरकार जनता के सामने होगा विकास का मुदाई रहे है दाक सब जिस तरह आप कहा रहे हो कि भाजपा जन हित में क आंगरस केंदर की मुदी सरकार के खिलाब चाश थंबर को क्यों हला बोल रैली कर रही है विपक्स का काम है विरोध करना वो अपना काम कर रहे हैं लेकिन हमारी जो सरकार चाहिक केंदर की सरकार हो माने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के नेतरतों में चाहिए हर्याना क प्रिशद के या नगरपाली का के चुनाव हुए हैं उन चुनाव में भारत जंता पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया है तो लोग इस बात को मानते हैं कि भारत जंता पार्टी की सरकार में बड़ा अच्छा काम हुआ है ये थे मेरे साथ सहकारिता मंत्री डाक्टर बन्वारिलाल इन्होंने बताया कि सुगर मिलों की माली हालत सुधारने के लिए सरकार कदम उठा रही है वह इन्होंने ये भी बताया कि भाजपा विकास के मुद्दे पर पंचाय चुनाव लड़ेगी अनिल कुमार टोटल न्यूज चंडिगार